आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
What do you understand by biodiversity loss? यहाँ पे पूछा गया है कि biodiversity loss से हमें क्या पता है। तो बेसिकली biodiversity loss का मतलब होता है कि जो यहाँ पे डिफरेंट टाइप के स्पीशीज ऑफ फ्लोरा यानी प्लांट्स और फौना पाए जाते हैं वो किस तरीके से हार्म हो रहे हैं, और ऐसा हार्म हो रहे हैं कि उनका नंबर जो है वो डे बाय डे क्या हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। और इतना ज़्यादा, अ, जो डिफरेंट वैरायटीज़ और नंबर्स में फौना और फ्लोरा पाए जाते थे, इसका डिक्रीज होना जो है वो अफेक्ट करता है हमारे क्लाइमेट और एनवायरनमेंट पे। तो पूछा गया है कि ये लॉस क्या होता है, तो हम इसे कह सकते हैं कि जो एक्सटिंक्शन होता है, extinction of species, different species world wide, या फिर हम कह सकते हैं कि decrease in the number of species world wide. और ये डिक्रीज के लिए ही क्या होता है कि जो biodiversity यानी टाइप्स और नंबर्स ऑफ स्पीशीज होते हैं वो बहुत ज़्यादा हैम्पर होते हैं। और यही हैम्पर होने की वजह से, आ, क्या होता है कि पूरा जो biodiversity है वो लॉस में चला जाता है, यानी घाटे में चला जाता है। और ये क्या किस वजह से होता है, तो बेसिकली ये एंथ्रोपोजेनिक यानी मैन मेड एक्टिविटीज़ के लिए ही होता है। और ये मैन मेड एक्टिविटीज़ जो होते हैं इसमें क्या होता है कि मैन जो है वो इंडस्ट्रीज खोलते हैं, और इसी की वजह से क्या होता है कि यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन होता है। और डिफॉरेस्टेशन का मतलब ये होता है कि कट डाउन ऑफ फॉरेस्ट, जिसके लिए हैबिटेट जो है वो फौना का कम जाता है और नंबर ऑफ प्लांट्स जो है वो भी रिड्यूस हो जाते हैं। और यही हैम्पर को हम biodiversity loss के नाम से जानते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।